आज 9 जून 2022 आज की इस आकार मुर्ली से हमें गुण सीखने मिलता है सुखदाई बनने का जब भी हम किसी से मिलते हैं तो हम तीन तरह से अपनी उर्जा का आदान प्रदान करते हैं अपने विचारों से अपनी वाणी से और अपने कर्मों द्वारा thought, word और action के द्वारा हम energy ट्रंसमीट करते हैं energy exchange करते हैं अगर वो energy यानि के विचार, वानी और कर्म में नकारात्मकता है तो हम negative energy exchange कर रहे हैं और अगर हमारे thought, word और action में सकारात्मकता यानि positivity है तो हम positive energy exchange करते हैं अर्थात हमारे कर्मों का account बनता है positive अगर नकारात्मका energy है तो negative बनता है इसलिए हमें अपनी इस एनर्जी को सही रिती से यूज़ करना है कई बार हमारे मन के विचारों के अंदर नकारात्मकता होती है और बार-बार वो नकारात्मक विचार हम किसी के लिए कर रहे होते हैं तो उनके साथ हमारे संबंद कभी अच्छे नीबन पाते हैं। और क्योंकि वो बुद्धी के अंदर, मन के अंदर विचार नकारात्मक चल रहे हैं, तो कभी न कभी वानी में भी वो आजाते हैं, जो हमारे संबंदों को और भी बिगार देते हैं, इसी लिए हमें ध्यान रखना है अपनी वानी पर भी और अपने वचारों पर भी क्योंकि मुक से अगर कोई शब्द निकल जाते हैं तो वो वापस नहीं आते हैं और अगर वो नकारात्मक है एनर्जी यानि कि किसी का मजाग बनाया किसी को दुख देने वाले बोल बोल दिये या किसी को नीचा दिखाया किसी को क्रिटिसाइज किया तो इस प्रकार के कोई भी वर्ड्स जो होते हैं हम मुक से अगर बोल देते हैं तो दूसरे को दुख मिलता है और वो दुख्की energy जो create होती है, return में हमें मिलती है इसलिए ममा हमेशा कहती थी, कि कभी भी क्रोध नहीं करना ममा जो थी वो बहुत sweet थी ममा की जीवन में अन्श मात्र भी क्रोध नहीं था और अगर किसी के जीवन में क्रोध होता था तो मम्मा कहती थी क्रोध को भूत कहा जाता है और इस भूत को अपने जीवन में प्रवेश नहीं होने देना क्योंकि वो नेगेटिव एनरजी हमारे जीवन को दुख अनुभव कराती है और दूसरों को भी दुख देती है हम अपने जीवन के अंदर अगर सुखदाई कर्म करेंगे अच्छे विचार करेंगे तो हमारे अकाउंट भी दूसरों के साथ पॉजिटिव बनेंगे हम इस पर ध्यान दे क्योंकि नकारात्मक उर्जा, नकारात्मक एनरजी क्रियेट करती है और रिटर्न में हमें वही नेगेटिव चीजें मलती है तो अपने अंदर में अपने विचार, अपनी वानी और अपने कर्म में कभी भी हम क्रोध को न आने दे और सुख दाई बोल के द्वारा अपने संबंधों को मधुर बनाएं आज के दिवसकी यही शुपकामना, ओम शंती